हम अंजनीसत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं बानर रोप में जनमी कैसे बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हम अंजनीसत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं आवन कधा सुनाती है वानर रूप में जन्मी कैसी बतलाती है हम कधा सुनाती है श्री राम की सेवा करने ये वानर रूप में जन्मी श्री राम की सेवा करने ये वानर रूप में जन्मी एक बार मुनिनारत करने बैठे तपस्या है इंद्र देव का जिसे देख सिंहासन हिल गया है मुनिनारत की देख तपस्या है इंद्र देव घब राए सोच रहे है स्वर्ग सिंहासन मेरा राचिन जाए करके कठिन तपस्या नारत सिधी जो पालेंगे स्वर्ग सिंहासन पर अपना अधिकार जमा लेंगे कैसे बाधित की जाए नारत जी की भगते इंद्र देव ने सोची अपने मलमेक यक्ति कामदेव को इंद्र देव तापास भुलाते है आवन कथा सुनाते है श्री राम की सेवा करने ये वानर रूप में जन में श्री राम की सेवा करने ये वानर रूप में जन में इंद्र देव ने कामदेव से सबत ना कहा है नारद जी की करने आपको भंग तपस्या है कामदेव ने इंद्र देव का है आदेश माना नारद मुनी का तप भंग करने का मन में धाना मुनी नारद बैठे थे जहां पर अपना ध्यान लागाए करने तपस्या भंग मुनी की कामदेव चले आए कामदेव ने अपना माया जाल फेलाया है वसंत के जैसा मौसं माया से बनाया है नारद मुनी पर कामबान वो अपनी चलाती है पावन कथा सुनाती है बानर रोप में जन में कैसी बत लाती है हम कथा सुनाती है श्री राम की सेवा करने ये वानर रूप में जन में श्री राम के सेवा कर दे येवानरी रूप में जल में काम देव के भान उन पर कुछ ना सर कर पाए नारद मुनी तो बैठे रही है अपना ध्यार लगाई काम देव ने आजमाई है अपनी सारी शक्ति काम देव से हुई ना बात हितना रद की भक्ति काम देव को होनी लगा है फिर तो पशाणा प्रोध में आकर नारद मुनी कही मुझे न देदेशा इससे पहले की नारद मुनी अपना ध्यान हटाए यो ना ख्रमा या जिना उन से जाकर की जाए नारद मुनी से अपने भूल की ख्रमा उचाहते हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रोप में जन में कैसी बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में काम दीव ने अपनी भूल कप श्चा ताप कियां रसन होकर नारद मुनी ने उनको ख्षमा किया अपने यतन में काम दीव जब नहीं हुई है सफ़ नारद जी से ख्षमा आया जना लोट गए वो गए मुनी नारद ने सुचा मैंने ऐसा तप कियां है काम दीव की कोशिश को विफल कर दिया है काम दीव के भाण भी मुझ पर असर नहीं कर पाए इतना सोच कर नारद मुनी को अहनकार हो जाए भूली नाथ के पास में फिर नारद मुनी आती है पावन कथा सुनाते है वानर रोप में जन में कैसी बतलाते है हम कथा सुनाते है श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में भूली नाथ सीनारद मुनी नेवा करके कहा है दीखो भूली काम देव को मैंने जीत लिया है भूली नाथ तो मन नहीं मन में करने लगे विचा नारद मुनी को हो गया शायद खुद पी एहनकार भूली नाथ नी नारद मुनी से फिरत नाही कहा काम देव को आपने तो मुनी नारद जीत लिया किन्तु अपनी सादगी में ही मुनी नारद रहना यही बात विश्णू जी से कभी भूल के ना कहना अपनी उपला भी पर नारद मुनी नाते हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रोप में जन में कैसी बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम के सेवा करने ये वानर रोप में जन में विश्णू जी के पास में फिर तो नारद मुनी आए हमें विश्णू जी को भी तो सब कुछ दिया बताएं एहंकार हुआ नारद मुनी को विश्णू जी ने जाया करना होगा दूर एहम्य अपने मन में धाना किंत नारद मुनी को कुछ भी नहीं जताया है विश्णू जी से अपना माया जाल रचाया है एक सुन्दर माया नगरी है विश्णू जी ने बसाई वेश्णू मोहिनी नामक कन्या जिसमें है बनाई और सुयंबर विश्णू मोहिनी के पिता रचाते हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रूप में जन्में कैसी बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम के सेवा करने ये वानर रूप में जन्में श्री राम के सेवा करने ये वानर रूप में जन्में नारद मुनिने विश्णू मोहिनी को जैसे ही देखो लगे सोचने विश्ण मोहिनी से करना है विवा सुन्दर रूप बढ़ा ही इसको पहले पाया जाए ताकि विश्ण मोहिनी मुझे को देखते ही अपनाए विश्णू जी को नारद मुनिने खिरतो याद किया कहने लगे कि विश्ण मोहिनी से करना है विवा हरी रूप है विश्णू जी मेरा भी हो जाए विश्ण मोहिनी मुझे को ही वर्माला पहनाए नारद मुनिका विश्णू जी हरी रूप बनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रूप मिजन मेरी कैसी बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम के सेवा करने ये वानर रूप मिजन में करके हरी रूप जुमो नीजे स्वयंबर में आए वेद मान वह जतने योधा खेनी सभे उडाए वेशो मोहिनी ज्यो ही वर्मा लाले करके आए जट से नारद जी ने अपने आगे कदम बढ़ाए वेशो मोहिनी भी उने देखे के हसनी लग गए हैं कहां से मेरे सोयंबर में देखो आया कपी हैं हरी काई एक अर्थ भगतों बानर भी होता हैं ने मिशिनुजी उन्ही बानर का रूप दे दिया हैं देखने को पर छाई जलाश के पास में आते हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रूप में जन में कैसी बत लाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम के सेवा करने ये वानर रूप में जन में जल में अपनी पर छाई को देखा मुनी ने आकर देखा हरी का रूप नहीं वो बरे हुए हैं बालत लगे सोचने की मेरे संग विशनू ने की आच्छा उट को सब कसी खाना होगा जाकर केसी पर प्रोधित होकर विशनू जी के पास में फिर वो आए शेश की शया पर विशनू रहे मंद मंद मुसकाई मुसकाती हुई कहनी लगी हरी मुनी वर कैसे आई किन्तु नारग मुनी तो पहले से ही है जल्लाई और भी क्रोधित उन्ही मुसकाती देख हो जाती है आवन कथा सुनाती है वानर रोप में जन्में कैसी बत लाती है हम कथा सुनाती है श्री राम के सेवा करने ये वानर रोप में जन्में श्री राम के सेवा करने ये वानर रोप में जन्में क्रोधित होकर नारग मुनी ने उन्ही को शाब दिया जैसे वेश मोहिन से मुझे सहनी पड़ी वेराग स्रीता युग मीवन करमान वो मृत्यो लोक जाओगे आप भी अपनी पतनी से फिर बिछड़ी जाओगे आपनी मुझे को हर अस्थान पिवानर रोप दिया इकवालर ही मदद आपकी करने आएगा स्रीता युग मी शीराम बन करके हरी जो आए तभी तो सीवक रूप में अपनी हनुमान को पाए देकर श्राप मुनी नार दून को चल जाती है आवन कथा सुनाते हैं वानर रोप में जन में कैसी बत लाती हैं हम कथा सुनाती हैं श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में स्रीता युग में नार दून का श्राप रंग लायां उनके सीवक हनुमान ने वानर रोप बनायां अंजनी मां की कोख से उतपन हुए भगत हनुमां बच्पन से ही हुए बड़े ये वीर और बलवां परिचे अपनी बल का सब से पहले जब है दियां सूर्य देव को समझ के फल जब इनोने निगल लियां सूर्य देव को निगल गई तो छागया है अंधे का देव लोक में भी मच गई है भगतो हाहा का सभी देवता गम्हाजी के पास में आती है पावन कथा सुनाती है वानर रोप में जन्में कैसी बतलाती है हम कथा सुनाती है श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन्में श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन्में सब देवों ने ब्राम्हाजी से पूछिन चाहा है ब्राम्ह देव क्यों सिश्की में अंधिकारे चाया है ग्रम्हाजी ने जब देखा है अपना लगा कर ध्या कहने लगी की सुर्य देव को निगन गए हनुमान हनुमान को सब देवों ने फिर आके मनाया अपना अपना तोर तरी का सबने है अपनाया सुर्य देव को हनुमान ने जब मुक्त किया इंद्र देव को हनुमान पर बड़ा ही क्रोध हुआ क्रोधित होकर उन पर अपना वाजर चलाती है आवन कथा सुनाती है वानर रोप में जन्में कैसी बतलाती है हम कथा सुनाती है श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन्में श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन्में पूरचित होकर बजर प्रहार सी हनुमान गिर जाई अपनी पोत्र का हाल जाननी पावन देव फिर आई इंड़ देव पर पवन देव नी बड़ा ही क्रोधि किया क्रोधित होकर पवन देव नी वेग है रोक लिया वेग रुका जो पवन देव का सभी बड़े ख़बराए कोवन देव के विलाता कोई सास ना ले पाई ब्रह्माजी ने आ करके फिर उन्हे मनाया है हनुमान को भी मुरचा से तभी उठाया है हनुमान के वज्रदेह ब्रह्माजी बनाते है पावन कथा सुनाते है वानर रोप में जन में कैसी बतलाते है हम कथा सुनाते है श्री राम के सेवा करने ये वानर रोप में जन में श्री राम के सेवा करने ये वानर रोप में जन में हनुमान नी सूर्य दीव को फिर सी मोक्त किया इंद्र दीव को अपनी भूल पर पशाताप हुआ सब दीवों नी हनुमान की बोली जै जै का अपनी अपनी शक्ती का फिर किया उनमी संचा शाक्ती पाकर और भी बच रंग हो गए है मलवान शक्ती में कोई दीव नहीं है अब तो इनकी सामान कभी हवा में उड़ते हैं कभी पथर लुड़कातें पवन पोत्र होली के कारण हवा में उड़ जातें रिशी मूक के पोत्र देख की नहीं डर जाती हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रोप में जन्में कैसी बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम के सेवा करने ये वानर रूप में जन्में श्री राम के सेवा करने ये वानर रूप में जन्में रिशी मूक से पोत्रों ने आखर के बताया है रिशी मूक ने श्राप दिया बल अपना भुलाया है किन तो इतना भी कह दिया कोई जब तुम्हें याद कराएं अपना बल ही हनुमान तब याद तुम्हें आ जाएं चोदा वरश बन वहां से को जब है श्री राम आएं मासी ताका करके हरण तब रावन ले जाएं श्री राम सोग्रीव मेत्र ताहलू आन ने कराएं है सोग्रीव का दुश्मन उनका बाली भाई बाली बधिकर राम मेत्र का फर्ज निभाते हैं आवन कथा सुनाते हैं वानर रोप में जन में कैसी बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में श्री राम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में सीता मा को खोजन का सब ने विड़ा उठाया नारद मुनि का श्राप है भगतों देखो रंग राया सहायता वानर सीना की उन खोलेनी पड़ी हैं हनो मानने वानर रोप में सीवा की बड़ी हैं नारद मुनि ने विश्नुजी को जैसा श्राप दिया रेता युग में आकर भगतों सच है वही हुआ श्री हरी विश्नुजी की ये भगतों माया है धर्ती सीरा मन का त्याचार मिटाया है और रोद्र अवतार रूप में बजरंग आती हैं पावन कथा सुनाते हैं वानर रोप में जिन में कैसी बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं श्रीराम की सेवा करने ये वानर रोप में जन में